नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं class tenth science question paper. देखिए, पहला क्वेश्चन है, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र होता है आपका सभी बिंदुओं पर समान होता है, सभी बिंदुओं पर समान होता है। तो इसमें हम ऑप्शन नंबर देख लेंगे, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी नियत धारा द्वारा तार से दूरी बढ़ने पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होता है? घटता है, बढ़ता है या घटता बढ़ता दोनों है? तो आपको हम बता दें इसमें जो है घटता है, यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाश्मी ईंधन के जलने पर कौन सी गैस मुक्त नहीं होती है? कौन सी गैस जो है मुक्त नहीं होती है? तो ऑक्सीजन गैस जो है मुक्त नहीं होती है, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का मात्रक होता है, तो ऊर्जा का मात्रक होता है जूल, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन से यंत्र का उपयोग रक्त दाब मापने में किया जाता है? रक्त दाब, तो आपको हम बता दें स्फाइग्नोमैनोमीटर, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अतःस्रावी ग्रंथियों से क्या स्रावित होता है? तो आपको हम बता दें हार्मोन होता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रुधिर का कौन सा अवयव रक्त स्राव को रोकने में मदद करता है? तो प्लेटलेट्स, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण है, यानी कि अनुरक्षण करता है? तो आपको हम बता दें अनुमस्तिष्क, हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। नौ नंबर क्वेश्चन है आपका, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? अपसारी लेंस भी कहलाता है, तो अवतल लेंस, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। अभिसारी लेंस को उत्तल लेंस कहते हैं। सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, परावर्तक सतह होता है अवतल, यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी नंबर। यू वी एफ के विशिष्ट मान के लिए लेंस सूत्र है, तो लेंस सूत्र होता है one by V minus one by U equal to one by F, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी नंबर। दर्पण सूत्र होता तो ए नंबर हो जाता, प्लस रहता है उसमें। किसी माध्यम के अपवर्तनांक म्यू का मान होता है म्यू, तो म्यू का मान होता है आपका, देखिए म्यू का मान साइन आई बटा साइन आर, तो यहाँ पे है साइन आई बटा sine R, A number answer हो जाएगा। अष्टक सिद्धांत को किसने स्थापित किया है? तो अष्टक का सिद्धांत का जो है स्थापित जो है न्यूलैंड्स, यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या कितनी है? ठीक है, तो आपको हम बता दें सोलह है, यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी नंबर। लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है? परत जो है चढ़ाई जाती है आपका जिंक का, यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बॉक्साइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? किस धातु का अयस्क है? तो आपको हम बता दें एल्युमिनियम का सी नंबर आंसर हो जाएगा। लवण N A two C O three का जलीय विलयन का पीएच है, तो आपको हम बता दें पीएच है सात से अधिक, हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र हमारा हो जाएगा C A S O four half H two O, हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कास्टिक सोडा का उपयोग होता है। तो कास्टिक सोडा का उपयोग होता है, कास्टिक सोडा का उपयोग पेट्रोलियम के शोधन में हो जाएगा, इसमें आंसर आपका। निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है? सबसे अधिक तो के नंबर हो जाएगा, यानी कि पोटेशियम। समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधों की संख्या घटने के उपरांत संयोजित प्रतिरोधों का कुल प्रतिरोध क्या होता है? तो कुल प्रतिरोध जो है बढ़ता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है जूल, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका joule, B number. Next question है, विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? तो आपको हम बता दें व्यापारिक मात्रक जो है आपका हो जाएगा इनमें से कोई नहीं है। ठीक है, विद्युत ऊर्जा का। उसके बाद दो क्षेत्रीय रेखाएं एक दूसरे को क्या करते हैं? एक दूसरे को जो है क्षेत्रीय रेखाएं प्रतिच्छेद नहीं करती है, इसमें आंसर हो जाएगा, तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है इनमें से सभी, सी ओ टू भी, क्लोरोफिल भी, सौर प्रकाश भी। तो आंसर हो जाएगा आपका इसमें डी नंबर। कौन से पोषण की विधि है? स्वपोषण, श्वसन पोषण, ए एवं सी दोनों। तो दोस्तों आपको हम बता दें इसमें आंसर हो जाएगा ए और सी दोनों, ए और सी, स्वपोषण और परपोषण। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अभिलक्षण वंशागत गत नहीं है? तो दोस्तों आपको हम बता दें इसमें जो है आंसर हो जाएगा बाल की प्रकृति, बाल की प्रकृति, डी नंबर आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है, यह क्रिया होती है, यह क्रिया होती है तो बी नंबर यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया में, यहाँ आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास कहलाता है, तो ऑक्सीजन का ह्रास कहलाता है अपचयन, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान होता है आपका सात, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है तो इथेनॉल हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। हीरा तथा ग्रेफाइट कार्बन के क्या है? हीरा तथा ग्रेफाइट कार्बन के जो है अप, अपरूप है, हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? किसमें पाया जाता है? तो कॉकरोच में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिकी का पिता किसे माना गया है? किसे कहा जाता है? तो आपको हम बता दें ग्रेगर जॉन मेंडल को, हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा अजैव निम्नीकरणीय कचरा है? कौन सा? तो दोस्तों आपको हम बता दें कि आंसर हो जाएगा हमारा इसमें थर्मोकॉल, आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है? गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है तो गंगा में मछली पालना, गंगा में मछली पालना जो है उत्तरदायी नहीं है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो दो होते हैं। एसेटिक अम्ल आईयूपीएसी का नाम क्या है? तो आईयूपीएसी का नाम है एथेनाइक अम्ल। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र है आपका सी टू एच एच बारह ओ छः, यानी कि सी सिक्स एच बारह ओ छः। संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहे जाते हैं, तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहे जाते हैं आपको हम बता दें एल्केन को, हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट वीडियो में आपको हम और चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं अस्सी में आपको जो है चालीस क्वेश्चन बनाना है, अस्सी क्वेश्चन आएगा ऑब्जेक्टिव जिसमें से चालीस बनाना है। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।